C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की पाठ्य पुस्तक हमारे Aas Paas का आठवां पाठ, Naani ke Ghar Tak, पृष्ठ साठ। अठारह मई। ट्रेन के लंबे सफ़र के बाद हम देर रात कोट्टायम पहुँचे। वलीअम्मा का घर स्टेशन से बहुत दूर नहीं है। स्टेशन से हमने दो ऑटो रिक्शा किए और वलीअम्मा के घर पहुँचे। मुझे इतनी नींद आ रही थी, मैं नहाकर कुछ खाए पिए बिना ही सो गई। अभी मैं सोई ही थी कि अम्मा ने जगा दिया। फिर हम तैयार हुए, अपना सामान उठाया और बस अड्डे के लिए निकल पड़े। अब वलीअम्मा का पूरा परिवार भी हमारे साथ था। हम दस लोग थे और बहुत सारा सामान भी था। पृष्ठ इकसठ। अप्पा ने कंडक्टर से सभी के लिए टिकट खरीदे और हम बस में चढ़ गए। हमें बैठने की सीट मिल गई, पर बाद में बस में इतने लोग चढ़ गए कि बस ठसाठस भर गई। दो लोगों की सीट पर चार चार लोगों को बैठना पड़ा। कुछ लोगों को हमने भी अपनी सीटों पर बिठा लिया। काफ़ी लंबा सफ़र था। बस जब आखिरी स्टॉप पर रुकी तब तक मेरे पैर अकड़ गए थे। मुझसे खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा था। मैं खुश थी कि आखिरकार हम अमम्मा के गांव पहुंच ही गए। पर नहीं, सफ़र अभी भी बाकी था। बस ने हमें जहां उतारा वहां एक तरफ पानी ही पानी था। अम्मा ने दूर पानी के पार इशारा किया जहां अमम्मा का घर था और कहा, वो देखो, हमें वहां पहुंचना है। पर हम वहां कैसे पहुंचेंगे, मैंने सोचा। अभी मैं सोच ही रही थी कि पानी के पार कैसे जाएंगे कि तभी एक बड़ी सी नाव किनारे पर रुकी। अम्मा बोली, लो फेरी आ गई। फेरी में से बहुत सारे लोग उतरे। स्कूल के बच्चे, औरतें, आदमी सभी अपना अपना सामान लिए थे। अम्मा ने बताया कि वहाँ पर पानी के दूसरी तरफ जाने के लिए केवल फेरी का ही इस्तेमाल होता है। जैसे ही फेरी खाली हुई, चढ़ने वालों की भीड़ लग गई। सभी को चढ़ने से पहले किराया भरना था। देखते ही देखते फेरी भर गई और पानी पर चल पड़ी। मैं तो रेलिंग के पास ही खड़ी Aas Paas देखती रही। फेरी तेज़ी से पानी पर फिसल रही थी, जिससे Aas Paas का पानी उछल रहा था। किनारे पर नारियल के पेड़ कतार में लगे थे। वहीं किनारे पर कहीं लोग नहा रहे थे और कहीं मछली पकड़ रहे थे।
कुछ लोग कपड़े भी धो रहे थे। पृष्ठ बासठ। सूरज ढलने से पहले ही फेरी अपने ठिकाने यानी टापू पर पहुँच गई और हम भी पहुँच गए अम्मा के घर। इतने लंबे पर मज़ेदार सफ़र के बाद। Omana ट्रेन से उतरने के बाद कई वाहनों में बैठी। क्या तुम्हें उनके नाम याद हैं? तुम किन किन वाहनों में बैठे हो? तुम्हें सबसे ज़्यादा मज़ा किस वाहन में सफ़र करने पर आया और क्यों? Omana अहमदाबाद से 16 मई को चली थी। अम्मा के घर पहुँचने में उसे कितने घंटे लगे? क्या तुम कभी लंबे सफ़र पर गए हो? कहाँ गए थे? उस सफ़र पर तुम किन किन वाहनों पर बैठे थे, उनके नाम लिखो। पृष्ठ तिरसठ। तुम्हारे सफ़र में कितना समय लगा था? Omana के अप्पा ने ट्रेन, बस और फेरी के सफ़र के लिए टिकट खरीदा। बताओ, और किन किन वाहनों में जाने के लिए टिकट खरीदना पड़ता है? कुछ जगहों पर अंदर जाने के लिए टिकट खरीदना पड़ता है। क्या तुम ऐसी किसी जगह के बारे में जानते हो? उनके नाम लिखो। एक रेल टिकट लो, उसे देखो। पूछी गई बातों को टिकट में ढूंढकर बताओ। उन पर अलग अलग रंगों से गोला लगाओ और चर्चा भी करो। ट्रेन का नंबर, सफ़र शुरू होने की तारीख, बर्थ एवं डिब्बे के नंबर, किराया, दूरी किलोमीटर में। पृष्ठ चौंसठ। तुम टिकट देखकर और क्या-क्या बातें पता लगा सकते हो? लिखो। रेलवे टाइम टेबल से हमें बहुत सी जानकारी मिलती हैं, जैसे ट्रेन किस स्टेशन पर किस समय पहुंचेगी, किस समय स्टेशन छोड़ेगी, कितनी दूरी तय करेगी आदि। हम किसी भी रेलवे स्टेशन से रेलवे टाइम टेबल खरीद सकते हैं। Omana ने जिस ट्रेन में सफ़र किया था उसके टाइम टेबल का कुछ अंश हम बता रहे हैं, उसे समझो और प्रश्नों के उत्तर दो। एक छः तीन तीन पाँच गांधीधाम नागरकोइल एक्सप्रेस। स्टेशन का नाम गांधीधाम, पहुँचने का समय नहीं पता। रेलवे स्टेशन पाँच बजकर पंद्रह मिनट, दूरी ज़ीरो किलोमीटर, दिन एक। दूसरा अहमदाबाद, पहुँचने का समय ग्यारह तीस, स्टेशन छोड़ने का समय ग्यारह पचास, दूरी तीन सौ एक किलोमीटर, दिन एक। तीन वडोदरा, पहुँचने का समय चौदह बजकर तीन मिनट, स्टेशन छोड़ने का समय चौदह बजकर दस मिनट, दूरी चार सौ एक किलोमीटर, दिन एक। चार सूरत, पहुँचने का समय सोलह बजकर पंद्रह मिनट, स्टेशन छोड़ने का समय सोलह बजकर बीस मिनट, दूरी 530 किलोमीटर, दिन एक। पांचवा वलसाड़। पहुँचने का समय सत्रह बजकर तेईस मिनट, स्टेशन छोड़ने का समय सत्रह बजकर पच्चीस मिनट, दूरी पाँच सौ अट्ठानवे किलोमीटर, दिन एक। छठा भिवंडी रोड। पहुँचने का समय इक्कीस बजकर दस मिनट, स्टेशन छोड़ने का समय इक्कीस बजकर बारह मिनट, दूरी सात सौ बहत्तर किलोमीटर, दिन एक। मडगांव। पहुँचने का समय सात बजकर पैंतीस मिनट, स्टेशन छोड़ने का समय सात बजकर पैंतालीस मिनट, दूरी एक हज़ार पाँच सौ नौ किलोमीटर, दिन दो। स्टेशन का नाम उदीपी। पहुँचने का समय बारह बजकर छः मिनट, स्टेशन छोड़ने का समय बारह बजकर अठारह मिनट, दूरी एक हज़ार आठ सौ अट्ठावन किलोमीटर, दिन दो। नवा स्टेशन का नाम कोझिकोड। पहुँचने का समय सत्रह बजकर पैंतालीस मिनट, स्टेशन छोड़ने का समय सत्रह बजकर पचास मिनट, दूरी दो हज़ार एक सौ पैंसठ किलोमीटर, दिन दो। दसवां त्रिचूर। पहुँचने का समय इक्कीस बजकर पाँच मिनट, स्टेशन छोड़ने का समय इक्कीस बजकर दस मिनट, दूरी दो हज़ार दो सौ अस्सी किलोमीटर, दिन दो। ग्यारहवां एर्नाकुलम टाउन। पहुँचने का समय बाईस बजकर पैंतीस मिनट, स्टेशन छोड़ने का समय बाईस बजकर चालीस मिनट, दूरी दो हज़ार तीन सौ छप्पन किलोमीटर, दिन दो। बारहवां कोट्टायम। पहुँचने का समय तेईस बजकर पचास मिनट, स्टेशन छोड़ने का समय तेईस बजकर पचपन मिनट, दूरी दो हज़ार चार सौ अठारह किलोमीटर, दिन दो। स्टेशन का नाम त्रिवेंद्रम सेंट्रल। पहुँचने का समय तीन बजकर पाँच मिनट, स्टेशन छोड़ने का समय तीन बजकर दस मिनट, दूरी दो हज़ार पाँच सौ अठहत्तर किलोमीटर, दिन तीन। चौदहवां स्टेशन का नाम नगर कोइल। पहुँचने का समय चार बजकर पैंतालीस मिनट, स्टेशन छोड़ने का समय शून्य घंटा, दूरी दो हज़ार छः सौ उनचास किलोमीटर, दिन तीन। पृष्ठ पैंसठ। तालिका में उन सभी स्टेशनों के नाम पर गोला लगाओ जिनका नाम Omana की डायरी में आया है। ट्रेन किस स्टेशन से चली थी? ट्रेन अहमदाबाद स्टेशन पर कितनी देर रुकी?
ट्रेन सफ़र के कौन से दिन मडगांव पहुँची? सुनील और एन कोझिकोड स्टेशन पर उतरे और Omana कोट्टायम स्टेशन पर। कोझिकोड स्टेशन के कितने घंटे बाद कोट्टायम स्टेशन आता है? ट्रेन ने शुरू के स्टेशन से अंत तक कितने किलोमीटर का सफ़र पूरा किया? Omana ने ट्रेन से कितने किलोमीटर का सफ़र पूरा किया? क्या तुम एक डायरी रखना पसंद करोगे? एक डायरी या कॉपी लो। डायरी में रोज़ किसी एक सप्ताह तक की खास बातें और उनके बारे में अपने विचार लिखो। अपनी और अपने दोस्तों की डायरी मिलकर पढ़ो। Naani ke Ghar Tak. अभी आप सुन रहे थे कक्षा चार की पाठ्य पुस्तक हमारे Aas Paas का आठवां पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.